नमस्कार दोस्तों, मैं Anil Verma आपका हार्दिक स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel पर। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि 5 पांडव और Draupadi की मृत्यु कैसे हुई थी। तो आइए शुरू करते हैं हमारी आज की ये वीडियो। भगवान श्री कृष्ण की मृत्यु के पश्चात जब अर्जुन द्वारका जाकर बचे हुए स्त्री एवं पुरुषों को लेकर हस्तिनापुर की ओर वापस आते हैं तो पंजाब के आसपास के इलाकों में कुछ अभीर डाकू आकर स्त्रियां और धन लूटने की कोशिश करते हैं। तब अर्जुन उन स्त्रियों को और धन को बचाने के लिए जब अपने गांडीव की प्रत्यंचा चढ़ाने की कोशिश करते हैं तो वो उसमें असफल हो जाते हैं और उनके दिव्यास्त्र भी उनके सामने प्रकट नहीं होते और वो उन यादव स्त्रियों एवं धन की रक्षा नहीं कर पाते। ये सब होने के बाद अर्जुन लज्जित होकर ऋषि वेदव्यास के आश्रम में जाते हैं और उन्हें जो हुआ वृत्तांत सुनाते हैं। तब वेदव्यास उन्हें सलाह देते हैं कि भगवान श्री कृष्ण के जाने के बाद कलयुग इस धरती पर आ चुका है, अतः पांडवों को भी अब राज्य का परित्याग करके हिमालय की ओर जाना चाहिए। ये सब सुनने के बाद अर्जुन महाराज Yudhisthira के पास जाते हैं और वेद व्यास द्वारा कहे गए कथन को उन्हें सुनाते हैं। Yudhisthira ये बात सुनने के बाद परीक्षित को, जो कि एक बालक ही होते हैं, हस्तिनापुर का राजा बना देते हैं और युयुत्सु को उनका गार्डियन बना देते हैं। उसके पश्चात वृक्ष से बने हुए कपड़ों को पहनकर पांचों पांडव एवं Draupadi राज्य छोड़कर वन की ओर प्रस्थान करते हैं। जब वो राज्य से निकलते हैं तो एक कुत्ता भी उनके साथ साथ चलता है। सबसे आगे Yudhisthira, फिर भीम, फिर अर्जुन, फिर नकुल, फिर सहदेव और फिर Draupadi और उनके पश्चात कुत्ता। इस क्रम में वो राज्य से चलते हैं। राज्य का परित्याग करने के पश्चात सबसे पहले 5 पांडव, Draupadi एवं कुत्ता लाल सागर पर पहुंचते हैं, जहां पर अग्निदेव उनके सामने प्रकट होते हैं। तब अग्निदेव कहते हैं कि हे अर्जुन, तुम्हारे पास जो गांडीव धनुष एवं जो तरकश है, जो मैंने तुम्हें वरुण देव से मांग कर दिए थे, उनका इस धरती पर कार्य पूर्ण हो गया है, इसलिए तुम इन्हें वरुण देव को वापस लौटा दो। उसके पश्चात अर्जुन अपना तरकश एवं गांडीव उतारकर समुद्र में फेंक देते हैं। उसके बाद सभी पांडव एवं Draupadi दक्षिण की ओर जाते हुए खारे सागर के उत्तरी तट पर जाते हैं। वहां से वो दक्षिण पश्चिम की ओर बढ़ते हैं और द्वारका की तरफ जाते हैं और द्वारका को समुद्र में डूबता हुआ देखकर दुखी हो जाते हैं। फिर वहां से वो उत्तर की ओर बढ़ते हुए हिमालय की ओर जाते हैं और हिमालय को पार करते हुए एक बहुत ही विशाल रेगिस्तान से होते हुए मेरु पर्वत की ओर जाते हैं। मेरु पर्वत की ओर बढ़ते हुए Draupadi ज़मीन पर गिर जाती है और कुछ ही समय में उसकी मृत्यु हो जाती है। तब भीम Yudhisthira से कहते हैं कि हे महाराज, Draupadi ने तो कभी कोई पाप नहीं किया, फिर इस तरह से उसकी मृत्यु क्यों हुई, इसका क्या कारण है? तब Yudhisthira भीम को बताते हुए कहते हैं कि Draupadi के मन में अर्जुन के लिए हम चारों भाइयों से ज़्यादा प्रेम था, इसलिए उसकी इस तरह से मृत्यु हुई है।
तब पांचों पांडव एवं वो कुत्ता आगे बढ़ते जाते हैं कि तभी कुछ आगे बढ़ते हुए सहदेव ज़मीन पर गिर जाते हैं और उनकी भी मृत्यु हो जाती है। उसके पश्चात भीम फिर एक बार युधिष्ठिर से कहते हैं कि हे महाराज, सहदेव तो इतना ज्ञानी था, उसे हर चीज़ का ज्ञान था, फिर उसकी इस तरह से मृत्यु क्यों हुई? भीम को उत्तर देते हुए युधिष्ठिर कहते हैं कि सहदेव को अपने ज्ञानी होने का घमंड था और वो किसी को भी अपने समकक्ष नहीं समझते थे, इसलिए उनकी मृत्यु इस तरह से हुई है। फिर थोड़ा आगे चलते हुए नकुल ज़मीन पर गिर जाते हैं और उनकी भी मृत्यु होती है। फिर एक बार भीम युधिष्ठिर से उनकी मृत्यु का कारण पूछते हैं, तब युधिष्ठिर भीम को बताते हुए कहते हैं कि नकुल को अपने सुंदर होने पर बड़ा ही अभिमान था और वो अपनी सुंदरता के आगे किसी को कुछ नहीं समझते थे, इसलिए उनके साथ ये हादसा हुआ है। तब तीनों भाई और कुत्ता आगे बढ़ते हैं कि थोड़ी ही देर में अर्जुन भी ज़मीन पर गिर जाते हैं और उनके भी प्राण पखेरु हो जाते हैं। अर्जुन की ये दशा देखकर भीम युधिष्ठिर से फिर पूछते हैं कि हे भ्राता, अर्जुन ने तो कभी मिथ्या नहीं कहा और ना ही कभी युद्ध से पीठ दिखाई है, फिर उसके साथ इस तरह की घटना क्यों घटित हुई है? भीम को फिर से जवाब देते हुए युधिष्ठिर कहते हैं कि अर्जुन को अपनी शक्ति पर बहुत ही घमंड था और उसने कहा था कि वो एक दिन में कुरुक्षेत्र का युद्ध समाप्त कर सकते हैं, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाए। किसी भी ज्ञानी और शक्तिशाली योद्धा को भावनाओं में आकर बातें नहीं करनी चाहिए, इसलिए अर्जुन का ये हाल हुआ है। थोड़ी आगे बढ़ते ही भीम भी ज़मीन पर गिर जाते हैं और वो गिरते गिरते युधिष्ठिर से कहते हैं कि हे भ्राता, मैं तो आपका अति प्रिय हूँ, फिर मेरे साथ ये क्यों हो रहा है? भीम को जवाब देते हुए युधिष्ठिर कहते हैं कि हे भीम, तुम बहुत ज़्यादा खाना खाते थे और हमेशा अपनी शक्तिशाली होने की ढींगे हाँका करते थे। खाना खाने के आगे तुम्हें किसी और की इच्छा ही नज़र नहीं आती थी, इसलिए तुम्हारे साथ इस तरह की घटना घटित हुई है। फिर युधिष्ठिर और वो कुत्ता आगे बढ़ते हैं और कुछ ही समय में भगवान इंद्र एक दिव्य विमान लेकर धरती लोक पर आते हैं और युधिष्ठिर को स्वर्ग की ओर ले जाते हैं। स्वर्ग पहुंचने के बाद युधिष्ठिर एक दिव्य देवता के रूप में परिवर्तित हो जाते हैं। तो ये थी हमारी आज की ये वीडियो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। जल्दी ही मिलते हैं एक ऐसी ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।